हेलो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियों बनाने वाले हैं आम का मिठा अचार इंस्टन तरीके से बनाएंगे और आप इसे लंबे समय तक श्टोर करके भी रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब भी नहीं होगा बिना फ्रिज के हम इसे श्टोर कर सकते हैं तो चलिए आज की वीड पूरी आम है इसमें गुदा ज्यादा होता है और यह खटा कम होता है तो अचार के लिए यह वाला आम मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगता है लेकिन आपके पास जो भी आम हो अचार का आप वह ले सकते हैं अम इसे च्छील लेना है और आपको देखने से लग रहा तो आपको अच्छी तरीके से इसका छिलका निकाल लेना है अब हमें इसे जो गुदा गुदा है वह हमें कट कर लेना है हमें इसके गुदा नहीं निकाल देना है तो साइड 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 से इस तरीके से में जो इसके गुदा है वह हम निकाल लेंगे तो आसानी से निकल मैं दिम् रिवा अपर अच्वर शोड़ती हए बन के बढ़े बादा है एक जमच जाम।ौल हम कीज चाएर नमक shirt मैं 2 चोटी चमच ले रही हूं THEIR दो थोड़ा सा हाम ज्यादा खटा है अगर आपको थोड़ा सा ज्यादा चट्पट़ा पसंद है यर्ष काउनक थे हैं मीक्स कर लएक hy और देखिए आप जब मिक्स करेंगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी जासा आएगा तो घबराए नहीं अचार कोई खराब नहीं होगा बस हम यही प्रोसेस फॉलो करना है अब इसमें हम डालेंगे मिठास के लिए चीनी और यहां पर देखिए मैंने तीन आम लिए थे तो मैं आप ले रही है 700 ग्राम चीनी और चीनी हमें पीस के लेना है तो अगर आम ज्यादा खटा है तो चीनी की कौंटिटी आप बढ़ाके भी ले सकते हैं जैसा कि मैंने बोला कि आपके आम के उपर डिपेंड करता है कि आप कैसा आम ले रहे हैं तो आम जब भी आप कह सब्सक्राइल जो भी ले अचार के लिए और चख लेका हूं जालता है तो यह पर चीनी और नमक की क्व演्टीटी आप क्म जालता लोगी और पर चीनी की को यहां पीसके लेना है thatap आम कम लगे और चीनी के लिए यूग झालएयर घवये लाहें thenall idea यह जो आईयर जाए चक पत्ते हसे तला आतम भे नीचे से के रह्यां तुब्लाचे मेल्ट हो उसर सोटीज दूड़ा यह तीम भीषेसे मिक्स करना है नेला जो फेकले की जोड़ा हाथ को नीचे तक रिखना हैं जोड़ा सा भ Whenever भीषेसे के त्यम्सím तरफेट र दोगंटे मेंदेको 2-गंटे है भी तरहंना है कि भी अस्य गुछ्छी से दूप नहीं है क्योंट छात इधार चल्मत कर चुम्ट से घिला ले लगए जाgef median और इसमें एक चीज और मैं एड़ कर रही हूं मेथी के दाने अब मैंने गैस के ऊपर रख दिया है और हमें कितना पकाना है और कैसे पता चलेगा कि हमारा अचार तैयार हुआ है या नहीं यह भी आपको मैं बताऊंगी तो आप वीडियो को पूरा देखिए बने रही है मेर अच्छी तरीके से चलाते हुए एक उबालाने तक आपको कंटिन्यू चलाना है नहीं तो चीनी को कितना भी पीस के लिए तो एक बार में जब कहीं जाता क्वांटिटी में डालते हैं तो नीचे तल्ले में बैढ जाता है जब तक इसमें उबालना है तब तक आप चलाते और हमें तब तक पकाना एक ตाarm के जैसे ना हो जाए उतना हमें खकना आप देख सकते कैब यह बिल्कुल पानी के जैसा है हमारा चास नी एक दम जैसे पानी होता है उसीлег के से है बस हमें से गाढ़ा होने तक पुख लेना है और इसको पकाने में आपको तो 10-12 minut लग सकता अगर high flame पर चलते हूँ पका रहे तो और इस तरीके से आप playt में डालके चेक करें कि यह नहीं हो ये लेकिन अभी यह अदिश्वाल नहीं बनी नहीं तो mergedने पर देख तल्लों को इसे बंद कर देंगे क्योंकि कड़ा होने के बाद भी थोड़ा थिक हो जाएगा ठंडा होने के बाद तो आप बीज में चेक करते रहें जब एक तर्की हो जाएगी तो आप गया बंद कर दे अगर माल लेजिए आप इस तरी की बना रहे हैं और चासनी कड़क हो गई तो आपको उसमें थोड़ा सा गरम पाने डालके अच्छे से मिक्स कर लेजिए तो आपके जो आचार है वो सही हो जाएगी और यह देखिए एक तार की चासनी तयार हो गई है हमारा अच गरमाट से एक तार की चासनी पूरी कड़क हो ही जाएगी जैसा हमें अचार के लिए चाहिए देखिए मैंने आप गैस बंद कर दिया और इससे अच्छी तरीके से ठंडा होने देंगे और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और टेक्सर भी चेंज हो जाएगा तो आप जीरा पाउडर डाल रहे हूं एक चमच भरके और अधी छोटी चमच कस्मेरी रेट चिली पाउडर जो कम तिखा होता है कलर के लिए वैसे तो हमारा अचार का कलर बहुत प्यारा आया है इसे और थोड़ा सा मेड़ी डालेंगे तो इसका कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा और यह अचार हमारा एकदम तयार हो गया है अगर आप अचार बनाते टाइम कड़क हो जाता है तो आप थोड़ा सा गरम पानी डाल के उसे अच्छी तरीके से पकाए उसके बाद ही आप इसे ठंडा होने के बाद साफ सुत्रे काच के बरतन में ही इसे स्टोर करें काच के बरनी हो या फिर कोई भी बोल हो तो उसमें रखेंगे तो लंबे टाइम तक आपका अचार चलेगा बिल्कुल भी खराब हो नहीं होगा इसे दूप दिखाने के बिल्कुल भी जरूद नहीं या तैयार है आप रोटी पराठा के साथ या बच्चों को टिफिन में बदर टेस्टी लगती है तीस तरीके से आप भी बनाएए और मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएए पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें बाई बाई